अपराद जगत में सुर्खियां बटोरने वाला बेगुसरा में एक बार फिर बेखोब बदमासों ने बरी घटनों का अंजाम दिया जहां पर लर्की छेरने के बिरोध करने पर एक युवक की जान पर बनाई से युवक की बाएं हाथ में गोली लगी और गंबी रूप के खायल होगे और अपरादी फरार होगे लेकिन अस्थानिया लोगों ने आनन्फाने नमू से इलाज के लिए बेगुसरा के सदर अस्पताल में भरती कराया पूरा घटना एप्सिया थाना के सितला अस्थान की है क्या सब कहते हैं इस पूरे मामले के लेकर परिजन चलिए जानते हैं इसे जानने से पहले मैं हुँ निरज कुमार आप अभी देख रहे हैं फाब नूइ राधायानी शॉप पर मिल रहा है पच्चास परसंट तक का फारी डिसकाउंट किड्स एवं लेडीज वेर में तो आज ही आए इस सावन सीजन में हमारी राधायानी शॉप में जिसका पता है अवद मार्केट अगरे सेन मार मीन डोड बेगुसराय जहां पर पच्चास पर अच्छा उसको दोस्त की बहान लगती थी ताम नसे इसको बोले भाई समझा दिया मेरा दोस्ती था उसको अम समझाय थे कि ऐसा करोगे न दिक्कत होगा तुम्हें अपनों दोस्त है दोस्ती आ रहे उसको इवहान के साथ बोला कि ठीक है भईया आबरी बार पापाक ने ब तो फरी मारे थे ढ़रा बजार में कोई वीडियो बना लिया उसको तो पी चलाथे रहा लियता उसके बाद मेरा वीडियो बोला तो हम बनाओं कर रहे हैं उसी में यह में पुला ए और थन आगर बीडियो province करते तो तेखो अगर मेरे फोन में कुछ होगा आन फोन वी मतलब आप समझाए बुझाए उसी के विवाल में आपको कहां की घटना की जगह पर हुई है गोली बारी हुई है एप सिया चेत्र है सितला स्थांड वहीं सितला स्थांड क्या नाम है आपका आदेवत कुमार कितना उम्र होगा आपका लगमार वीश वर्ष किनके पुत्र है दर्मेंदर सिंग घर कहा हुआ आपका शिमर्या शिमर्जाजेग दिन करगरम शिमर्या वार नमर दो अज़िने की सब्सक्राइश गोली मारा गया क्या घटना है अटना पहले इसको बुलाया गया कि दोस्ती था पहले दोस्ती था हां उसके बुलाया गया इसके साथ मार्पिट किया गया पहले इसको मार्पिट किया गया उसके मार्पिट करने के बाद रास्ता में जब इसको मार्पिट करके घर इसको भेज दिया गया तो रास्ता में तिंचार आदमी था और इसको गोल तक्रीबन घर से कितना किलोमेटर दूरी में ले गया इनको बुलाकर चार-पंच किलोमेटर उधर मतलब कौन गाव में इनको गोली मारत अब मारा गोली लगा था यहीं मुसाहरी में